Modi Surname मामले में Gujarat High Court ने Rahul Gandhi की पुनर्विचार याचिका को खारिज कर दिया है। हाईकोर्ट के फैसले पर कांग्रेस नेताओं ने निराशा ज़ाहिर की है। कांग्रेस अब इस मामले को supreme court में चुनौती देने वाली है। वहीं विपक्षी नेताओं ने भी इसे राहुल के साथ नाइंसाफी करार दिया है। तो किसने क्या कहा, देखते हैं ये रिपोर्ट।
कांग्रेस अध्यक्ष Mallikarjun Kharge ने Rahul Gandhi का समर्थन करते हुए मोदी सरकार पर निशाना साधा और ट्वीट करते हुए लिखा, Rahul Gandhi ने हमेशा सच की लड़ाई लड़ी है, आगे भी लड़ते रहेंगे। सच ये है कि ललित मोदी, नीरव मोदी, मेहुल भाई, विजय माल्या, जतिन मेहता जैसे भगोड़े मोदी सरकार के निगरानी में जनता के पैसे लेकर संदिग्ध रूप से विदेश पहुँच गए। भाजपा ने उसको तो आजाद कर दिया, पर झूठ की चालें चल एक राजनीतिक साजिश के तहत Rahul Gandhi को कटघरे में खड़ा कर संसद से निलंबित करा दिया। कांग्रेस का कोई भी नेता, हमारा कोई भी कार्यकर्ता इस राजनीतिक साजिश से नहीं डरता। हम राजनीतिक लड़ाई और कानूनी लड़ाई दोनों लड़ेंगे। सत्यमेव जयते। वहीं कर्नाटक की डिप्टी सीएम डीके शिवकुमार ने मोदी मानहानि मामले में आए Gujarat High Court के फैसले पर नाराजगी जाहिर की है। उन्होंने कहा कि बहुत दुर्भाग्यपूर्ण है कि न्याय नहीं हुआ, फिर भी पूरा देश और विपक्षी दल Rahul Gandhi के साथ खड़े हैं। मुझे लगता है कि इससे Rahul Gandhi और मजबूत होंगे। उद्धव गुट के नेता संजय राउत ने कहा, Rahul Gandhi पर गुजरात कोर्ट के निर्णय से देश सहमत नहीं है। ऐसे केस में सदस्यता कैसे खत्म की जा सकती है? भ्रष्टाचार के आरोप में इतने बड़े बड़े अपराधी बैठे हैं, आप टारगेट कर रहे हो हमें। आशा है ऊपर वाले कोर्ट में उन्हें न्याय मिलेगा। कांग्रेस नेता अभिषेक मनु सिंघवी ने Gujarat High Court के फैसले पर निराशा व्यक्त की है। सिंघवी ने दिल्ली के फैसले पर प्रतिक्रिया देते हुए कहा कि हाईकोर्ट के फैसले में गंभीर खामियाँ हैं। मुझे उम्मीद है कि supreme court इस मामले को ठीक करेगा। सिंघवी ने कहा कि हाईकोर्ट ने इस फैसले को ऐसे ट्रीट किया जैसे देश का सबसे बड़ा जघन्य अपराध हो। सिंघवी ने आगे कहा, मुझे उम्मीद है कि supreme court सब कुछ देखेगा। मोदी मानहानि मामले में Gujarat High Court ने Rahul Gandhi की दो साल की सजा बरकरार रखी है, जिस पर प्रियंका ने रामधारी सिंह दिनकर की कविता समरशेष है की पंक्तियाँ लिखकर मोदी सरकार पर निशाना साधा और कहा कि Rahul Gandhi इस अहंकारी सत्ता के सामने सत्य और जनता के हितों के लिए लड़ाई लड़ते रहेंगे। db live ki report.